हॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार रॉबर्ट डाउनी जूनियर, जिन्हें हम टोनी स्टार्क के नाम से भी जानते हैं, तथा इनके द्वारा प्रस्तुत किए जाने वाला सबसे लोकप्रिय किरदार Ironman है, जिन्हें हम टोनी स्टार्क के नाम से भी जानते हैं। यह हॉलीवुड के एक ऐसे अभिनेता है जिन्हें अमेरिका ही नहीं भारत, एशिया तथा विश्व में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। वहाँ आज जिस मुकाम पर है वहाँ तक जाने की कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। ड्रग एडिक्ट बनने से लेकर एक कामयाब फिल्म स्टार बनने की कहानी काफ़ी प्रेरणादायक है। रॉबर्ट डाउनी जूनियर का जन्म 4 अप्रैल 1965 में मैनहैटन, न्यूयॉर्क में हुआ। उनके पिता रॉबर्ट डाउनी सीनियर एक अभिनेता, लेखक, निर्माता व निर्देशक थे और उनकी मां एलसी भी एक अभिनेत्री थी जो उनके पिता की फिल्म में भूमिका निभा चुकी है। उनके पिता का असली नाम रॉबर्ट एलियस था, पर बाद में उसे डाउनी कर लिया गया। बचपन में रॉबर्ट डाउनी जूनियर ड्रग्स से घिरे। डाउनी ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 1970 में 5 वर्ष की आयु में अपने पिता की फिल्म पाउंड से की थी, जिसके बाद वे लगातार फिल्मों व टेलीविजन पर काम कर रहे हैं। लेस देन जीरो में अपनी भूमिका के लिए पहली बार डाउनी के अभिनय पर समीक्षकों ने ध्यान दिया। लेस देन जीरो के बाद रॉबर्ट डाउनी जूनियर को कई बड़ी फिल्मों के ऑफर आने लग गए, जिनमें एयर अमेरिका, सुपारिश और नेचुरल बॉर्न किलर शामिल है। RDJ ने 1992 में बनी फिल्म चैपलिन में चार्ली चैपलिन की मुख्य भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें बेस्ट एक्टर एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनके पिता एक व्यसनी थे और डॉनी को 6 वर्ष की आयु में मारिहुआना लेने देते थे। एक ऐसा हादसा था जिसके लिए अब उनके पिता पछताते हैं। डॉनी के माना कि ड्रग्स का उपयोग उनके और उनके पिता के बीच एक भावनात्मक कड़ी जोड़ता था। इसके चलते डॉनी ने लगभग हर रात शराब और ड्रग्स लेने की शुरुआत कर दी थी। अप्रैल 1996 में डाउनी को हेरोइन, कोकेन और एक खाली 356 कैलिबर मैग्नम बंदूक के साथ गिरफ्तार किया गया, जब वे सनसेट बुलेवार्ड में गाड़ी भगा रहे थे। एक महीने बाद पेरोल पर होते हुए वे नशे में धुत होकर पड़ोसी के बिस्तर पर जाकर सो गए। इन सब के चलते उन्हें 3 वर्षों तक लत छुड़ाने और आवश्यक ड्रग टेस्टिंग की सजा सुनाई गई। 1990 में उन्होंने अन्य फिल्मों में कार्य किया, जिसमें Heart and Soul, Only You, Natural Born Killer, Restoration, Two Girls and a Guy, Black and White, Shortcuts, Richard और the last party शामिल है। 1996 से 2001 के बीच रॉबर्ट डाउनी जूनियर कई बार नशीले पदार्थों, जिनमें कोकेन, हेरोइन और मारिहुआना शामिल है, से जुड़े जुर्मों के चलते गिरफ्तार हुए और कई बार लत छुड़ाने के केंद्रों में गए और हमेशा असफल होकर लौटे। Columbia Substance Abuse Treatment Facility and State Prison से 2000 में रिहाई के बाद RDJ ने हिट टेलीविजन श्रृंखला एली मैकबील में कलिस्टा फ्लोकफार्ट के प्रेमी का किरदार निभाया, लेकिन 2001 में पुनः नशीले पदार्थों के चलते गिरफ्तार होने के कारण उनके इस रोल को हटा दिया गया।
Robert Downey junior की अगर पर्सनल लाइफ की बात करें तो उनकी पहली शादी डोबरा फाल्कनर के साथ हुई थी, जिन्होंने उनसे शादी 1992 में की थी। लेकिन रॉबर्ट डाउनी जूनियर की ड्रग्स की आदत के चलते उन्होंने उन्हें 2004 में तलाक दे दिया। अदालत द्वारा दी गई लत छुड़ाने के बाद डाउनी आखिरकार ठीक हो गए और उनका करियर वापस चल पड़ा। रॉबर्ट डाउनी का जीवन ऐसे ही गुजर रहा था, कभी जेल की सलाखों के पीछे, कभी फिल्मों में, कभी यहाँ वहाँ, कभी ड्रग्स के नशे में। एक दिन उनकी ज़िंदगी ऐसे ही चल रही थी, पर किसी दिन उनकी ज़िंदगी ने यू टर्न मारा और उनकी ज़िंदगी में सुजन लेविन नाम की एक लड़की ने कदम रखा। और सुजन को देखते ही रॉबर्ट डाउनी जूनियर को उनसे प्यार हो गया और उन्होंने शादी के लिए प्रपोज किया। पर सुजन ने टोनी के सामने यह शर्त रखी कि अगर यदि वो ड्रग्स छोड़ दे तो ही उनसे शादी करेगी। रॉबर्ट ने सुजन की मानी और 2005 में इन दोनों ने शादी कर ली। रॉबर्ट ने धीरे धीरे ड्रग्स की लत छोड़ दी और अपने कदम आगे बढ़ा लिए। 2009 में उन्हें Sherlock Holmes नाम की मूवी मिली, जिसमें उन्हें गोल्डन ग्लोब अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके बाद रॉबर्ट डाउनी जूनियर को दुनिया भर में लोकप्रियता 2008 में आई मार्वल की मूवी Ironman से मिली, जिसके बाद लोग उन्हें टोनी स्टार्क या Ironman के नाम से भी जानने लग गए थे। रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने Ironman के किरदार को काफ़ी अच्छे से निभाया, क्योंकि वो अपने निजी जीवन और टोनी स्टार्क को काफ़ी रिलेट कर पा रहे थे। रॉबर्ट डाउनी जूनियर ने Ironman के कैरेक्टर को इतना अच्छा निभाया कि दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाला सुपरहीरो Ironman अब बन चुका था। इसके बाद वह 2010 में आई Ironman 2 में पुनः टोनी स्टार्क की भूमिका में दिखाई दिए। इसके बाद वह द अवेंजर्स और Ironman 3 में भी नजर आए। इसके बाद वे लगातार पे लगातार ब्लॉकबस्टर मूवी दिए जा रहे थे, जिसके बाद 2015 में आई एज ऑफ अल्ट्रॉन, 2016 में Captain America the Civil War तथा 2018 में आई the Avenger infinity war तथा 2019 में the Avenger end game में उन्होंने बेहतरीन कार्य किया। तथा 2019 में आई movie the Avenger end game में उन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसके लिए उनकी काफ़ी तारीफ की गई। ये मूवी दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है। दोस्तों, अब हम रॉबर्ट डाउनी जूनियर के आने वाले प्रोजेक्ट्स की बात करेंगे, जिसमें डोलाइट तथा Sherlock Holmes शामिल है। Sherlock Holmes में वह लगातार तीसरी बार अपने इस कैरेक्टर को प्ले करेंगे।
रॉबर्ट डाउनी जूनियर का नेक्स्ट प्रोजेक्ट डोलाइट, जिसमें वह अहम भूमिका में नजर आ रहे हैं। तो ये थी दोस्तों रॉबर्ट डाउनी जूनियर से जुड़ी हुई कुछ दिलचस्प बातें। उम्मीद करते हैं आपको ये हमारा कार्यक्रम बहुत ही पसंद आया।